जय महाकाली मेरे दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है मेरे नए एपिसोड में। दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि तंत्र से रिलेटेड, तंत्र के संबंध में किसी भी प्रकार का आपका तथ्य या सवाल हो या मेरी बताई गई किसी भी प्रकार की विधि, टोटका या साधना हो तो वो चीज़ आप तक पहुंचती रहे और आप उसका लाभ लेते रहें। दोस्तों, आपके जीवन में छोटे-छोटे टोटकों से मैं आप लोगों को इतना लाभ होना बताऊंगा कि आप लोग खुद हैरान हो जाएंगे कि छोटी-छोटी चीज़ों से क्या आप लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, प्रकृति ने हमें बहुत सारी चीज़ें दी हैं, जैसे बहुत सारी औषधियाँ दी हैं, जड़ी बूटियाँ दी हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें दी हैं कि जिनके प्रयोग करने से आपके सभी बिगड़े हुए काम बनेंगे। किसी भी प्रकार का रुका हुआ काम अगर है तो वो पूरा होगा। उसी प्रकार से वशीकरण आप किसी का भी कर सकते हैं, सम्मोहन कर सकते हैं, या जीवन में पॉजिटिविटी नहीं है, हाँ, ब्लैक एनर्जीज बहुत ज़्यादा है, नेगेटिविटी है, तो उसको दूर करने के लिए और आपका जो चेहरा है उसको चकाचौंध रखने के लिए, उसको पॉजिटिव बनाए रखने के लिए, आपको इतना एनर्जाइट बनाए रखने के लिए कि जो भी पर्सन, जो भी व्यक्ति आपको देखे तो वो आपसे मोहित हो। तो ऐसे ही वशीकरण तिलक के बारे में मैं आप आज से बात करूंगा और आपको एक ऐसी महत्वपूर्ण विधि बताऊंगा जो बहुत प्राचीन है, गोपनीय है और हर तरह से इसका लाभ आपको देखने मिलेगा। दोस्तों, तंत्र में एक औषधि है जिसको kali haldi कहा जाता है। kali haldi रेयर होती है। kali haldi मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि क्या होती है और कहाँ ये मिलती है। तो kali haldi पूरी तरह से वनस्पति होती है जो ज़मीन में उगती है और ये घने जो जंगल होते हैं, जो आ, बहुत प्राचीन जो जंगल होते हैं उनमें ही ये मिलती है। ये जंगली औषधि होती है, इसकी खेती नहीं कर सकते या आप इसको घर में नहीं लगा सकते हैं। दूसरी चीज़ के kali haldi की पहचान असली होने की सबसे बड़ी ये है कि आप kali haldi बाज़ार से या कहीं से भी ख़रीदें या किसी से भी प्राप्त करें तो सूखी kali haldi प्राप्त करें, क्योंकि एकमात्र इसका जान पहचान करने का सबसे आसान तरीका यही है कि असली kali haldi जो होती है ये आ, काले कलर की होती है अंदर से। यदि आप इसका जो पीस होता है, जो इसकी जो गठान होती है, जो जड़ी होती है, यदि इसको आप तोड़ेंगे तो अंदर से काले कलर की निकलेगी, जो बहुत डार्क काला कलर होता है। यदि किसी पत्थर पे आप कुछ पानी की बूंदें डाल के यदि इसको घिरेंगे तो घिसेंगे तो इसका काला कलर आपको देखने मिल जाएगा। तो यही इसकी एकमात्र पहचान है, क्योंकि आ, नकली औषधि मार्केट में बहुत मिलती है। नकली kali haldi 80% जगह आपको नकली kali haldi ही मिलेगी। तो kali haldi आपको कच्ची नहीं खरीदना, रस वाली नहीं खरीदना, आपको पुरानी kali haldi खरीदना है जो पूर्णतः सूखी हुई हो।
तो ऐसी ही दुर्लभ औषधि आपको प्राप्त करना है कहीं से, या आप हमसे ये सिद्ध की हुई औषधि मंगा सकते हैं। kali haldi आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं। तो kali haldi के बेनिफिट के बारे में मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि kali haldi का इस्तेमाल किस तरह किया जाता है, कैसे सिद्धि कर सकते हैं और कैसे इसको प्रयोग में ला सकते हैं। तो सर्वप्रथम kali haldi का सिद्धिकरण चामुंडा विधि, मोहिनी विधि, अक्षता विधि या किसी भी प्रकार की गोपनीय शावर मंत्रों से, मोहिनी विधि से या वशीकरण की विधि से इसका सिद्धिकरण किया जा सकता है। जो सिद्धियाँ करते हैं, सिद्धियाँ जानते हैं, जिनके पास आसन की सिद्धि है, गुरु मंत्र की सिद्धि है, किसी भी प्रकार का मंत्र सिद्ध है, तो वो अपने मंत्रों की शक्ति से इसको एनर्जाइट बना सकते हैं और इसको मोहिनी विधि या वशीकरण के लिए प्रयोग में ला सकते हैं। यदि जिन जातकों के पास ये विधि नहीं है या सिद्ध करना नहीं जानते हैं तो वो फिर हमसे अपने नाम पर सिद्धि करवा के प्राप्त कर सकते हैं, जो कि बहुत ही रीज़नेबल और बहुत ही कम प्राइस पर आप लोगों को दी जाएगी। दोस्तों, इसकी जो एक गांठ या दो गांठ होती है यही वर्षों तक चलती है और इसकी उम्र काफ़ी लंबी होती है। ये जितनी आपके पास पुरानी होती जाएगी उतना आपको अच्छे रिजल्ट देगी। धन आकर्षण का भी काम करती है, साथ साथ वशीकरण का भी काम करती है। तो प्रयोग में लाने के लिए सिद्ध kali haldi के आपको कुछ पीस अपने पास रखना है। एक नया संग्राफ पत्थर आ, आप कहीं से प्राप्त कर सकते हैं, या संग्राफ पत्थर आपके पास नहीं है तो जो देसी मार्बल होता है, जो फर्शी जिसको इंडियन मार्बल कहा जाता है, जो कहीं से भी पत्थर जो होता है वो पत्थर आप कहीं से ले आएँ, छोटा सा टुकड़ा। इसको अपने घर में अच्छे से तरह से साफ़ करके रख लें, अच्छी तरह से पानी से धो लें, इसको शुद्ध कर लें और अपने घर में रख लें। तो आप ध्यान रखिएगा कि जब भी आप नहा कर अपने घर से निकलेंगे तो निकलने के बाद आप तैयार हो जाइए। तैयार होने के बाद उस पत्थर पे कुछ पानी की बूंदें डालिए, कुछ गुलाब जल की आप बूंदें उसमें डाल सकते हैं, एक छोटी सी पत्ती उसमें केसर की डालिए। केसर में बहुत गुण होते हैं दोस्तों, वशीकरण, सम्मोहन और पॉजिटिव एनर्जी को बनाए रखने के लिए। तो ये इसका तिलक बहुत पॉजिटिव आपको बनाए रखेगा और आपके बिगड़े हुए काम पूरे बनेंगे। किसी भी प्रकार की आप डील करने जा रहे हैं या किसी अच्छे काम के लिए आप जा रहे हैं तो इसका रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा देखना मिलेगा। तो वो एक जो पत्ती आती है केसर की, आप केसर की पत्ती को kali haldi के आ, बनाने के लिए जो पानी आपने लिया है पत्थर पे, कुछ बूंदें जो ली हैं उसमें डाल लीजिए। फिर kali haldi को इसके ऊपर रख के धीरे धीरे घिसना शुरू करिए। आप इसको घिसेंगे तो ये kali haldi महीन होकर अपना कलर वहाँ पे आ, बिखेर देगी, तो आपको कलर ब्लैक कलर मिलेगा, काला कलर मिलेगा। आ, वो पूरा आपको पेस्ट अच्छी तरह बना लेना है, उतना ही बनाना है कि जितना आप तिलक कर सकें उतना ही आपको बनाना है, पूरी हल्दी घिस के नहीं रखना है।
आप वो तिलक बनाकर अपनी अनामिका उंगली से आप अपने आ, माथे पर इसका तिलक कर लीजिए, अपनी कंठी पे भी आप लगा सकते हैं, दोनों कानों में आप लगा सकते हैं। तो इसके बहुत शुभ और चमत्कारी परिणाम आपको देखने मिलेंगे। आप जिस भी व्यक्ति के पास जाएंगे वो व्यक्ति मोहित होगा, आपसे सम्मोहित होगा। जितने भी प्रकार के आपके बिगड़े हुए काम हैं, किसी दुश्मन के पास भी आप जाएंगे तो वो भी आपसे वशीभूत हो जाएगा। आ, जो प्रेमी प्रेमिका होती हैं वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपकी प्रेमिका नहीं आपसे बात कर रही है, नहीं किसी भी प्रकार से मान रही है, तो उसके नाम पे kali haldi का आप आ, सिद्ध करवा के तिलक कीजिए और चंद दिनों में ही देखिए कि वो किस तरह से वशीभूत हो गई है और किस प्रकार से आपका कार्य पूर्ण कर रही है, मतलब आपका कहना मान रही है। ऐसे ही प्रेमी और प्रेमिका एक दूसरे के लिए इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जो व्यापारी वर्ग के लोग हैं वो यदि इसका तिलक करके अपने व्यापार स्थान पे यदि बैठेंगे तो आप देखिएगा कि चमत्कारी रूप से आपके पास ग्राहक आएगा और ग्राहक बहुत धन आपको देकर जाएगा, बदले में आपसे चीज़ें खरीदेगा। तो व्यापार को लेकर भी इसके बहुत अच्छे परिणाम देखे गए हैं। ये बहुत सत्य और उचित घटना है, लेकिन चीज़ आपको शुद्ध, असली और सही मंत्रों से सिद्ध मिलना चाहिए। मतलब आ, जो kali haldi की गांठ है ये शुद्ध मिलना चाहिए, असली मिलना चाहिए, तो ही ये आपको आ, <clears throat> अच्छे परिणाम देगी। इसके परिणाम कभी भी विफल नहीं जाते हैं, इसके परिणाम बहुत तीव्र होते हैं और आप पहले दिन से ही इसका अनुभव कर सकते हैं कि किस प्रकार से यह आपको फ़ायदा दे रही है। तो ध्यान रखिएगा कि इसका जो परिणाम है वो सटीक है, सही है और अच्छे रिजल्ट देने वाला है। तो कोशिश आपको यही करना है कि सही चीज़ सही जगह से ख़रीदना है और इसके बाद आपको इसका इस्तेमाल करना है। दोस्तों, जिस घर में धन की कमी होती है या व्यक्ति बेरोजगार होता है तो वो व्यक्ति भी इसी प्रकार से इसका तिलक कर सकता है। पत्थर पे घिस के केसर मिला के इसमें gaulochan भी मिलाया जा सकता है। यदि आपके पास gaulochan है, जो लोग gaulochan के बारे में नहीं जानते तो मैं मेरी अगली वीडियो gaulochan के ऊपर बनाऊंगा, उसकी संपूर्ण जानकारी आप लोगों को दूंगा कि gaulochan किस काम आता है, कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, कैसा gaulochan असली होता है और क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं और उपाय हैं। तो यदि थोड़ा सा आप gaulochan मिला के इसको घिस के आप लगाएंगे तो देखिएगा कि किस प्रकार से, किस चमत्कारी प्रकार से धन आपसे आकर्षित होता है और निरंतर ही आपके पास धन बढ़ता रहता है। चमत्कारी रूप से आपके पास धन की वृद्धि होती है। दोस्तों, एक चमत्कारी उपाय मैं आपको और बताता हूँ kali haldi का कि आप चार kali haldi की गांठ लीजिए, लक्ष्मी तंत्र और लक्ष्मी शावर मंत्रों से इसको सिद्धि करवाइए। इसकी सिद्धि करने के बाद इसको अलग अलग कपड़े लीजिए, जैसे एक लाल कलर का कपड़ा लेना है और एक हरे कलर का कपड़ा लेना है।
तो एक जो लाल कलर का आपने कपड़ा लिया है उसमें आपके घर से उठाए हुए कुछ सिक्के डालिए, kali haldi के दो पीस डालिए और एक मुट्ठी आप चना डालिए उसमें। जो देसी काला चना होता है, जो दुर्गा जी को चढ़ाया जाता है, जिसका भोग लगाया जाता है, वो आप चना लीजिए। और चना आपको खड़ा चना ही लेना है, पका हुआ नहीं लेना है। वो चना आप उसमें डाल दीजिए, उसकी पोटली बना के रखिए। दूसरा जो हरा कपड़ा लिया है उसमें एक मुट्ठी आप अपने घर से धान मतलब चावल भरिए। चावल भरने के साथ साथ दो जो kali haldi आपने ली है वो kali haldi इसमें रखिए और तांबे का कहीं से टुकड़ा आप लाके उसमें रख सकते हैं। तांबे का टुकड़ा नया हो या पुराना हो, कैसा भी हो चलेगा। वो तांबे का टुकड़ा उस हरे कलर की जो कपड़े में पोटली बनानी है उसमें आप रखिए, उसकी पोटली बनाइए। इन दोनों पोटलियों को लोबान की धुनी दीजिए, जिसमें से एक कपड़ा जो लाल वाला है आप अपने घर की तिजोरी में रखिए, जिस जगह पे आप घर से ले जाके अपने व्यापार करने की जगह से ले जाके या नौकरी वाली जगह से ले जाकर धन रखते हैं, चाहे धन अलमारी में रखते हैं, कवर्ड में रखते हैं या तिजोरी में रखते हैं, तो उसी जगह पे स्थापित करना है। उसकी जगह चेंज कभी नहीं करनी है। अगर एक बार ही आपको वहाँ पे स्थापित करना है जहाँ पर धन आप एकाग्र करते हैं, उस जगह पे उस पोटली को स्थापित कर दीजिए। लाल कलर की पोटली को वहाँ पे आ, किसी भी गुरुवार के दिन स्थापित करिएगा, सुबह दस बजे। आप उनको लोबान की धूप अगरबत्ती या किसी भी प्रकार की खुशबू वाली अगरबत्तियाँ लगा सकते हैं। अगरबत्तियाँ दस से ज़्यादा होना चाहिए, ग्यारह हो, पंद्रह हो, बीस हो, लेकिन दस से ज़्यादा हो। ये अगरबत्ती आप उनको दिखाकर सुबह दस बजे वहाँ पे स्थापित कर दीजिए आपके लॉकर में या तिजोरी में या कहीं पर भी। इसके बाद जो हरे कलर की जो पोटली है उसको भी धूप अगरबत्ती दिखा के आप अपने घर से लेकर जाइए। अगर आपकी दुकान है, व्यापार करने का स्थान है या आपका कोई काम बनने वाला है या ज़मीन जायदाद से लेकर आपकी कोई डील है या किसी भी प्रकार का आपका काम हो, तो वहाँ पर उस पोटली को लेकर जाइए या व्यापार करने के स्थान पे आप अपने व्यापार करने की जगह पे उसको स्थापित कर दीजिए, या गल्ले में स्थापित करिए, लॉकर में स्थापित करिए या दुकान के मंदिर में स्थापित कर दीजिए। दुकान पे धूप बत्ती दिया बत्ती करते समय आप इनको अपनी लोबान की धूनी, अगरबत्ती या जिस भी प्रकार से आप भगवान की सेवा करते हैं अगरबत्ती दिखा सकते हैं इनको पूजा करने के टाइम पे। आप देखिएगा चमत्कारी आपको परिणाम देखने मिलेंगे, इसका बहुत चमत्कारी आपको लाभ मिलेगा। आप देखेंगे कि दुकान आपकी निरंतर चल रही है, आपके पास पैसा आ रहा है और वो पैसा उस जगह पे जाके एकत्रित हो रहा है जहाँ पर आपने लाल पोटली रखी है। तो ये बहुत ही कारगर टोटका है, बहुत ही कारगर उपाय है। इसके आपके बहुत अच्छे लाभ देखने मिलेंगे। आप देखेंगे कि आपका व्यापार कितनी तेज़ चल रहा है और धन आपके पास आकर रुक रहा है।
ऐसे ही एक वशीकरण की काली विद्या होती है जिसको अस्थि संधि क्रिया कहा जाता है। जब दो व्यक्ति एक दूसरे से बहुत प्रेम करते हैं, यदि किसी व्यक्ति को आपको वश में करना है, चाहे किसी भी प्रकार का आपसे संबंध हो, व्यापारिक संबंध हो, जिस्मानी संबंध हो या किसी भी प्रकार का आपका संबंध हो, तो भी kali haldi का बहुत प्रायोगिक एक उपाय मैं आपको बताता हूँ। आपको करना ये है कि शमशान से राख उठा के लेनी है। यदि राख शमशान के चिता की आप नहीं ला सकते तो शमशान के आसपास की भूमि की आप मिट्टी वहाँ से उठा कर लेकर आइए। थोड़ी सी एक मुट्ठी आप वहाँ से मिट्टी उठा कर लेकर आइए या राख उठा के लाइए चिता की अगर हो सकती है तो। दोनों का आ, आपको बेनिफिट सेम मिलेगा, दोनों का आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो दोनों में से कोई भी आप चीज़ उठा के ला सकते हैं। अगर पॉसिबल हो तो चिता की राख ला सकते हैं, पॉसिबल नहीं है तो विश्राम शमशान घाट के आसपास की मिट्टी उठाकर ला सकते हैं। आप मिट्टी वहाँ से उठाकर लेकर आइए, उसका एक छोटा सा आप दो इंच या तीन इंच का पुतला बनाइए। जिस भी व्यक्ति को आपको वश में करना है, चाहे वो आपका दुश्मन हो, चाहे आप उससे प्रेम करते हो, चाहे आपको किसी भी प्रकार से उसका काम निकलवाना हो या उसको पूर्णतः वश में करना हो, तो उस व्यक्ति का पुतला बनाइए और उस व्यक्ति की पुतला बनाते समय ये कामना करिए कि उस अमुक व्यक्ति का नाम वो है। मतलब जिस भी व्यक्ति के नाम का आप पुतला बना रहे हैं उसका मन में उच्चारण करते रहिए, उसके हाथ बनाइए, उसके पैर बनाइए, उसका सर बनाइए और उसमें आंखें बनाइए, अच्छे से बनाइए। <clears throat> ये क्रिया रविवार के दिन आपको करनी है। रविवार के दिन शाम को छः बजे के बाद आप कभी भी कर सकते हैं। सामान इकट्ठा आप सुबह कर सकते हैं, दोपहर में कर सकते हैं, या जिस भी समय आपको अच्छा लगे तो वो समय आप एकत्रित कर सकते हैं। <clears throat> उस व्यक्ति का पुतला बनाने के बाद उस व्यक्ति के पुतले को एक कोरे सफ़ेद बड़े कागज़ पे रखिए और उसके ऊपर एक चौकोर बनाइए, एक चौकोर खाना बनाइए kali haldi से। kali haldi आपको सिद्ध मोहिनी मंत्र की सिद्ध की हुई लेना है या वशीकरण विद्या से सिद्ध की हुई आ, kali haldi का इस्तेमाल आपको करना है। आप वो चौकोर खाना बनाइए, kali haldi को घिस कर उसकी जो स्याही निकलेगी उस स्याही को आप अनार की कलम से, चमेली की कलम से या पुराने किसी गुलाब की कलम से बना सकते हैं। तो उस कलम से आप सफ़ेद कागज़ पे एक चौकोर यंत्र बनाइए। चौकोर एक छोटा साधारण बॉक्स बनाना है जिसको मोहिनी यंत्र कहा जाता है। इसके बीचों बीच आप स्थापित करिए, उसको लिटा दीजिए उस पुतले को, और उस पुतले को आप किसी भी जगह पर, सुनसान जगह पर छोड़कर आ जाइए कि कुछ दिनों तक वहाँ पे किसी की नज़र ना पड़े। आपको वैसे ही छोड़कर आना है। आप ज़मीन पे कागज़ रखिए, उस चौकोर खाने के ऊपर वो पुतला रखकर आ जाइए, बिना पूछे मुड़े वहाँ से आप निकल जाइए और कुछ ही दिन में या कुछ ही घंटे में आप इसका रिजल्ट देखेंगे कि वो व्यक्ति आपसे वशीभूत हो चुका है, उसका वशीकरण आपसे हो चुका है और वो व्यक्ति पूर्णतः आपके वश में है।
तो ऐसे ही kali haldi के बहुत सारे चमत्कार होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि आप बहुत सारे उपाय करके kali haldi से चाहे धन लाभ हो, जुआ सट्टे में लाभ हो, धन की कमी हो, वशीकरण करना है, तीव्र वशीकरण करना है, किसी उच्चा किसी का उच्चाटन करना है, shatru shaman करना है, अपना खुद का प्रोटेक्शन करना है, तो kali haldi इसके लिए बहुत कारगर होती है। kali haldi अगर यूं ही आप सिद्धि करके अपने घर के गले में रखेंगे या दुकान के गले में रखेंगे या घर में स्थापित करेंगे मंदिर में, तो बहुत अच्छे आपको रिजल्ट इसके देखने मिलेंगे। दोस्तों, हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब करिए। मैं ऐसे ही बहुत सारे महत्वपूर्ण आपके लिए काले और सात्विक धर्म के टोटके लेकर आऊँगा कि जिसको जानकर आप हैरान हो जाएंगे और इसके बेनिफिट आपको मिलेंगे। दोस्तों, किसी का भी तीव्र वशीकरण करने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद। हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही उचित टोटके हम आपको बताते रहें कि किसके क्या फ़ायदे होते हैं। धन्यवाद। जय माँ काली।